को दोस्त कर में स्व गोस्ता मिं हम लोग पिशो और फिसे पुरी की राजजि estos पर लगाता अपडेट आपको दे रहें पिछोर में क्या चला सप्ली मेथ इतो य य जो सप्ली को भी अच्छी तरह से जानते हैं और नरो में उन्हीं पर चर्चा कर रहा है क्योंकि सिप्पूरी में हम लोग जब गए तो वहां जो विकास की बातों है जो भार जिंदा पाइटी दावे करती वह कुछ देखने को वहां मिला नहीं है पिछोर में केपी सिंग यहां से चुनाव लड़ते तो नहीं लड़े हैं इसके बात माइटे लड़ा से राजत कोरते हैं तो अल्दी से चर्चा करता हूं एक में पूर मेंने में सर्विस में था किससे पहले मेरी मान च्ता भार्ती जंता पारटी की कि थी बारती जनता पाइटी को मैंने 2018 में विजिन आठ दिन में जो है उसका परत्याक किया उसके आचरन विवार से दुखी होका और क्योंकि केपी सिंग मेरे साथ में चाथ जीवन से पढ़े हैं हमारे सानद में शुरू में आये थी राजनी तिक उनका जीवन भी सी आर क्लास रिप्रेजंटे हमने उनका सुरू किया थी अब राजनी तिक छित में बिचारों में मतवेद होती रहे समय समय पर इनिवर्शिटी चुनाओं में जब आवसक्ता होने पड़ी तो फिर वो हमाई पास संपर किया उसमें उनकी अमने मदद दी और विजान सवा चुनाओं के तार्तम में भी वो नर्दली रूप से फारम डालने को तैयार थे तो फिर हमें उनसे भेंट ही उस समय में सर्विस में पहुंच चुका था तो उस समय चर्चा में हमने उनसे कहा अगर नर्दली सुनाओं लड़ना का कोई बो नहीं है और चट आप कोई पलेट फारम तलाशीए इसके बाद में आप आओ आओ आपका स्वागत होगा उनने उस बात को माना फर की लक्षिनान जी गुपता जी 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 जिया है क्या हमने कि अगर तुम हम सब मिलके टाकत लगाएं जी तो सम्भूत अच्चताओं जी जाएंगी और ऐसा ही हुगा सभी छेत्र के लोगों ने गुपता जी का साथ दिया कांग्रेश के प्रत्चास ही के रूप मोर्स भी महराश चिही हो दी थी, उप चुनाओ अरे इसके बाद जब अगला चुनाओ का नमर के पी शिंही का ने अप्ले तक प्रियास कने ख़ी फार्म तलास लिया और कांग्रेश के फार्म पहला चुनाओ उन्हें 13 है जन्पद अद्यक्ष के बाद में उनको पलेट फारम कांग्रेस का मिला और पहला चुना उन्हें नड़ा अच्छा थोड़ी सी हम उनकी जवानी की बात करेंगे चुकि आप साथ मनें पढ़ाई वड़ाई की है के पी सिंग जो आज क्या वो जवानी में वैसे थे तो के पी सिंग की जो बात कटता है वो वही है जो समय ठी अगर वो सब्त को स्वीकारता है और जूंट को ना कारता है यह उसका सवाव अभी निर्मित नहीं हो गया यह पूर से यह जो ठान लेता है कहां से थे यह सब चीजें कैसे आएं क्या बब्बा या पिता जी यह समझो के कमले सुर महराज की करपा है कई लोग इनसे फिर भग भी जाते होंगहएं जब बोल देते हैं अभी देखते मैं वीद्जय भुछाए बोल देते हैं लिकिन उनके विचारों को उनकी आत्मा से थोड़ी तो भुख नहीं लेकिन अंदर तो नरम है बहानी है बोल दिया लेकिन इसके बाद में जब कोई बात होती है तो वो बुला के उनको चर्चा करते हैं और सन्तुष्ट करते हैं ऐसा नहीं है अब प्यूंकि क्या है कि बोल चाल में तो हमारा भी सवाव ऐसा है हम भी कोई बात हो जूट बात हो को तो हम सहन नहीं करते हैं भी बोल देती हैं लेकिन इसका मज़र जेथोड़ी है जो अपने प्रिये लोग है उनको छोड़ थोड़ी देती हैं। उनने नी छोड़े ऐसे लोगए। नए उस तक ऐसा कोई। अब अपने आप। अब जैसे यहां उनने तेरानवे में चुनाओ लड़ा। वह भी एक रोचक कहाने। उस समय तेरानवे के चुनाओं में विधायक बने। और यहां पर नग अबेर पंचाथ के चुनाओं में हमारी पतनी प्रत्यासी थी तो इधर से उनने रमेश सर्मा को अपना प्रत्यासी बनाया। और चुकि नए विधायक थी और युवा तारणाई थी तो उनने कानून विवस्ता को भी ध्यान में यखाओ और प्रसम समयलन में हुआ गेराबंदी हो गई दुनिया का उद्हम हो गया लेकिन दुखत बात तो उस रमाय की है कि ये तत्यी भूल के बाद में जिसके लिए उनने इतना कुछ किया वो व्यक्ति विकास कांग्रेस बनने पर विकास कांग्रेस के साथ चला गया अज वो जो है भार्व की जंचा पाइटी में चला गया जबकि अगर कोई खानना नहीं व्यक्ति होता तो केपी सीम करदामन मरते मरते तक नहीं छोड़ना चाहिए मादराव सिंधिया से इनके संबंद रहे मादराव सिंधिया के संबंद नके रहे अब चूंकि ये तो पार्टी तो निष्टाबान हो गया आज की क्या इस्तिती है हम तो अपनी इस बिधान सवाटी जनम भूमी और करम भूमी भूमी को नमन करते हैं कि इस भूमी में ऐसे सपूत प्यदा हुए जिसने कांग्रेस की निष्टा को प्रमानच कर दिया जहां से भी छे तुनाओ जो है जीतते आये हैं और इस विदान्शवा की गरीब जनता और तमाम पूरी समाज की जनता उनसे जुड़ी हुई थी अब उनको तो पता नहीं भूली जनता है जब पता चला के के पी सीमी जी हमाय बिदायक सीपरी चनाओ लड़ने चले गए तो यहां क्या पोजिज़स हुई है तो यहां च्छेत्र के लोगों नहीं चार दन हम लोगों को ऑन केमरा कोई बोलने वाला नहीं मिला तो आपने अनमों किया तो उनने प्रमान्च कर दिया और हमें अगर्वेस धर्टी पर अपने धर्टी के सपूत पर हाई कमान के आज़िस पर सिंदिया को भेड़ने के लिए अपना घर छोड़के और श्यूपरी से जाके चनाओ लोगों को दीरे दीरे तो अब सब लोग सामान है और सब उनके निर्णा के लिए सरा रहे है बीजे पी सुची जारी कर दी शिंदिया का नाम नहीं है जया नहीं कोई यह उसी का कारान है अगर केपी सिंग का कांग्रेस टिकेट फानल नहीं करते हैं तो वो पहले आकर अड़ता अब यहां कर दिया तो पूरी घेरा बन दी होगी तो उने कहीं लड़ने की गुण्या से नहीं दि चुदक्ताई ही हुआ होगा अब कहवा है लेकिन उनके लिए इतना दायत देदी आ के 5 सीटे के पी सीमी जो है टेख रहे हैं सीपरी ले की तो यहां भी ब्यख रहा है हो कल जो है उनका यह प्रेम है करकर्टा मीटिंग ले रहे हैं कांगरेस करकरता हूं कि इच्छोर पर लोगों की हम जब सदिख रहे हैं जब भाजा पामा थे तो जब तक रेजेंट नहीं खुड़ता था जब तक जूए जीती बन गई जब तक रेजेंट पेला कच्छुए ते पर दीमेदी में घड़ता दो हजार की इस्तिती बन गई ऐसे आपने के आपको तो ज्यादा अनुब हुए हमसी के आपने दिखा हुए जैसे पचीस हजार से चुना उहरा और अगले चुना में बोई पचीस हजार से जीता तो क्या राक पत्र परस्तितीं अठारा में निर्मित थीं उनके लिए उनने तीन साल में कवर की चुकि क्या साल में कुछिकर के, कार्व मे 我們's मुहुंए की सरकार में जो कांग्रेशन के कन परस्तित्यों में क्या हुए बहूत बड़ा उनको चुना डेमज्ब किया, उस समय तो हमें पुद हैरिये वाला और कंट्रोल किया बाद में धीरे धीरे जब प्रस्टिती आगे चली तो पार्टी ने जो भूल की थी उनने जो महसूस किया और हमें फिर देखने को मिला कि इनको दायत दिया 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 चाहिन समीची में जो विदायक जी केपी सिंग का जो उनने ना म परे किये और अगली जो कमी उनकी थी उसको दूर करने के प्यास किये उस ताल तो मैं आपने देखा हो खनिया दाना बेल थोड़ा कमजूर रहता था उसके कारणों में लोगों के नीजी थे कुछ उनको यह लगता था कि अब एद काम हम करें पत्थर बजी का और यह काम हम उसमें कोई दिक्कत आती तो उसके लिए मैं आपके लिए मज़द को तया है लेकिन हरा आदमी जिस होटा है कि पैसा चाहिए कुछ भी हो तो होई मज़द करो तो यह ऐसा संबग नहीं हो पाया इस जो वहां बुरूट का कारणबा था किया था किया था उसके पीछे लिए इस सेलें सींग को चेहरश लिए मनाया था कि उनको पूरी बिजान सवा का अच्छा दियाने और जन्पद खनिया दाने से सेलें सींग पुरानी स्टेट राज गढाने का से सम्मंद रखती है तो खनिया दाना की जो रियासत है वो उनकी स्टेट से जुरी हुए सब लोग ह का जो आनन्द कर रहे हैं तो उनका हका बनता था उनके पिता जी भी पहले विदायक रहे हैं पर हक का चड़ा लोगों का कुछ रजहान कम समझ में आया और कुछ लोगों ने इस प्रकार की आरोफ प्रत्या रोग भी लगाए के के पी सिंग भी ठाकोर हैं और यह इन ठाकोर को दे दिया जबकि इन जी तो जाती भीदबाद करते नहीं थी और उनके आरोफ लगना शुरू हो गया के पी सिंग पर आरोफ सबस्वर पर प्रितम लोग दिने लगाओ पर पंजाब सिंग ने लगाओ बीजेपी के कारिकरता ने करनों लगाओ अब जगो प्रितम सिंग आरोफ लगाने के लिए प्रित्यासी है तो वह अजक्रत हो जाते हैं तुम अले लगन तो शनटालत्य कर रहां डराक वहें आ जाती है कॉवास कर दे पीकिती ही ओर जनदा समझती है कि कौन सही है। कोन गलत है। कोन हमाई हिटकर है। कोन हमाई हिटकर है adalah अरवन लोधी चेहरा बने हैं। अरवन लोधी बहुत अच्छा लटका है नए लड़का है। अच्छे परवार California से है एक किसान का बेटा है। परमचारी का भी बेटा है। और काफी राजनेतिक लोकतांतिक पत्ती में केई पदों पे रह चुका है। और वो अपनी एमानदारी और अपनी सरल्टा और म्रद वासा का बोली दे चुका है प्रमार। अब आज स्थिती ये है कि एक तरफ सदाचारी एक तरफ दुराचारी अब इस स्थिती में चाहिन तो जन्ता को करना है। अब वह यहां जो आया था जलालपूरसे भाजापाने फेबल बेक मिल कर रखा था जब दिखो जब भारी प्रत्यासी उसी समाज के तो पहले तो यहां की जन्ता को जी भेद है कि 2,800,000 मत दाता हैं तो भारती जंटा पारटी को इसे करम में हम तो कांग्रेस कमेटी का मरदपरजेश की और करणी काश कमीही की दहन्वात करते हैं और उनका बड़ा इसान है को उनने हमारे विदायत को इतना बड़ा दाउद दे के हुआ भीजा और यहां पर उनने भी यह थाबित कर दिया कि हमारे पास जादी भेदवाओ कर नहीं है और एक उसी लोधी बख्षमाज की व्यक्ति को हिवा को उनने टिकट दे के अब जनता क के हवाले छोड़ दिया कि अब जो तुम्हारा काम है तुमने ने कर और जब से उसका टिकट घुसना हो गई है तो दो दिन से आप देखो उस मेफिल में माई उसी छागी क्योंकि जो एक मुटईया उस प्राप्त करता था अब मुटईया का बटबारा हो जाएगा और यहा पूरा माल जो है उस अर्विन सींग को सौप दिया जाएगा और तीन कालिक को जब पढ़ना हमाएगा तो फिर आप से मुलाकात धर करने जी थोड़ा से सिपुरी पर बोलिएगा अचा सिपुरी की जो है मैं हुआ करम भूमी मेरी सिपुरी रही और मैं दस साल में रंतर द जाए तो इनका भी छेत्र बोई रहा जब छात्र जीवन यहां से सुरू हुआ इनवर्सिटी का अध्यक्षर है तो पूरे गौालियर संबाग के छात्र नेता जित्ते भी थे वो इनके संपर्क में है तो सिपुरी का जो गौालियर संबाग के किसी भी बिजान सावां उत रहे हों लेक्न कर रहे हैं अब समय लंबा हो गया है तो जो चात्रों का इनने हिट किया है अध्यक्ष की तोर पर वो बेनिफिक्ट हर विजान सवा में उनके विवाशाती है और फिर विजान बनने के बाद में जब उनकी सोच अच्छी है तो कहीं का भी कोई व्यक्टी आ जाए और वो अपने दर्द का बखान किया होगा तो मैं समझता हूँ स्यूपरी में भी आप अगर इंटर्वू ले रहे होंगे तो आपको यह से कैई मिले होंगे कि हम बिलाद एक स्यूपरी के या मंत्री के पास गए किसी ने हमाई गवार नहीं सुनी लेकिन जब हम पिछोर के बदायक काकाजू के पास अपनी बात लखी उन्हें समय नहीं लगाया और हमारे काम के लिए उन्हें जो है तो उनके बारे में जादा आपन कुशी की तींका टिपली करें तो ठीक नहीं वैसे इस यास के पन्ना पड़ो पुराने तो बहामें देख भी पड़े मिला और बरतमान में आपने हमने सबने देखो यह थोड़ी सी जोगी कखा जू लगातार तीन-चार मीटिंग कर चुक अगर पालोग थोड़ों सो एक उपचनाओ के लाम बीच में आए थे वे भी कोनों को बिर्भग गड़े फेर आ गाए और कोई अस्तुत नहीं आए ऐसे में लोकल की राज़ी तो क्यासा समूंज कि वो सहर है जो ग्रामी नंचल है सहर में एक से लोग और भी है जिनने बात से संपर किया जिस दिन वहां पहुंची है तो शैलाफ सा उमड़ा लोगों का भीड़ तो लग रही देख तो जब शैलाफ उमड़ा तो फिर ऐसी कोई समस्चा है तो जी मुझे तो नहीं लगता कि कोई ऐसी समस्चा हो लेकिन अब आप माध्यम से का बता को खुद ब सहर के जो कार करता होंगे वोने संकित कर रहे होंगे तो अब किस प्रकार के खतरा है अब जे चुनाओं की जब करिया पर कर चलेगी तो उन खत्रों का समाधान उसे आता है जब अकरी में श्विपरी और पछोर कर रह जो कहा कि औन्मानित परणाम का होगी बाले हैं अन्मानित परणाम तो जले की बात करो जले की 500-者 जिताकर के पी सिंग जी जो है कांग्रेस को सुपेंगी पिछो जिताते हां कहें नहीं जो उनकी जितासि जेए गें पिछोर तो जीटेगा जीटेंगी और कांग्रेस में उनका अपना हैसियत और प्रश्चत हो जाएगी और उनने जो दायत दिया उस पर वो खरे उतरेंगे बहुत बहुत धन्वाद